नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है vijay kumar, आप देख रहे हैं comics Pitara चैनल को। तो चलिए दोस्तों, देशभक्त tiranga के इस शानदार comics को शुरू करते हैं जिसका नाम है मर जल्दी मर। आप देख सकते हैं इसका कवर पृष्ठ कुछ इस तरह का है। ओके, देख सकते हैं। दुनिया जिसे बनाने वाले ने बहुत ही खूबसूरती से बनाया है और दुनिया की ये खूबसूरती बरकरार रहे इसके लिए उसने इंसानों को भी बनाया है। लेकिन कुछ इंसान ऐसे हैं जिन्होंने अपने अंदर सोए हुए शैतान को जगा दिया है और वे दुनिया के लिए अभिशाप बन गए हैं। ऐसे शैतानों ने दुनिया को अपने कदमों में झुकाने के लिए दुनिया को बर्बाद करने की ठान ली। कजार ऐसे ही एक शैतान का नाम था। उसने अपने बेमिसाल ताकत और विशाल सेना के बल पर सारी दुनिया को जीतने की ठान ली थी। <laughs> खच खच। कजार और उसकी सेना जहां भी निकल जाती वहां बर्बादी का नंगा नाच होता था। इंसानियत खून के आंसू रोती थी। लेकिन कजार की किस्मत खराब थी कि सारी दुनिया में अपने फतह का झंडा गाड़ता कजार का काफिला भारत आ पहुंचा था। और बस भारत आते ही कजार का काफिला हमेशा के लिए रुक गया, क्योंकि अपनी ताकत के घमंड में चूर कजार भारत के उन साधु संतों से भिड़ गया जो दुनिया को तबाही से बचाने में जुटे हुए थे। वो भिड़ंत कजार के जीवन की आखिरी लड़ाई साबित हुई। एक साधु ने उसे मूर्ति बन जाने का शाप दे दिया। कजार के मूर्ति बन जाने के बाद उसकी सारी सेना तितर-बितर हो गई और दुनिया को कजार के आतंक से मुक्ति मिल गई। तो आप ये कहना चाहते हैं कि ये मूर्ति निर्दयी राजा कजार की ही है? यस, इस मूर्ति के साथ मिली पांडुलिपि तो यही कहती है। अगर नेशनल म्यूजियम वाले उस पांडुलिपि को संग्रहालय में रखने के लिए ना ले गए होते तो मैं तुम्हें कुछ ऐसे रहस्यों के बारे में भी बतला सकता था जो सारी दुनिया को हैरान कर सकते थे। मसलन, मसलन ये, मसलन ये कि जब कजार मूर्ति में बदल गया था तो उसकी सेना उस अकूत खजाने को भी छोड़कर भाग गई जो उसके साथ था। उस पांडुलिपि में जरूर उस खजाने का वर्णन रहा होगा। पूरी तरह सुरक्षित कर लेने के बाद कजार की मूर्ति भी नेशनल म्यूजियम पहुंच जाएगी। क्या आप इसके बाद भी खुदाई जारी रखेंगे? हाँ, क्योंकि अभी हमें यहाँ बहुत से रहस्य मिलने की उम्मीद है। मूर्ति तो बड़ी ही भयानक और खतरनाक दिख रही है। अगर ये जिंदा हो जाए तो पहले से ज़्यादा तबाही ला सकती है। क्या ऐसा हो सकता है प्रोफेसर? इन बातों में कोई दम नहीं, सब बेकार की बातें हैं। ये बेकार की बातें हो सकती हैं, लेकिन ये मूर्ति नहीं। ये तो करोड़ों रुपए की है और मुझे इसे गायब करने के लिए इसकी जगह हूबहू ऐसे ही मूर्ति रखनी होगी ताकि किसी को इस मूर्ति के गायब होने के बारे में पता ही ना चल पाए। जेल से छूटने के बाद मैं यहाँ खुदाई में निकली सैकड़ों ऐसी सैकड़ों ऐसी चीज़ों की ऐसे ही डुप्लीकेटिंग करके उन्हें इंटरनेशनल मार्केट में बेच चुका हूँ। अरे, ये मूर्ति के पैरों के नीचे क्या दबा है?
और उस समय तो उसकी आँखें आश्चर्य से चौड़ी होती चली गई जब वे चीज़ें उसके हाथ में आई। ओह नो! अपने खोते होशों को सम, उसने बहुत जल्दी ही संभाला। ओह, उन चीज़ों के साथ यहाँ ठहरना ठीक नहीं है। मुझे तुरंत ही यहाँ से जाना होगा, हर चीज़ को भूलकर। निश्चय ही कालमूर्ति के हाथों कोई कीमती चीज़ लगी थी। कीमती चीज़ों की तलाश में तो ये भी थे और उनका निशाना था नेशनल म्यूजियम। अलार्म और यहाँ की दीवारों में दौड़ते करंट को मैंने डिस्कनेक्ट कर दिया है। अब हम बिना किसी खतरे के आगे बढ़ सकते हैं। बहुत ध्यान से, कोई आवाज़ नहीं होनी चाहिए, मुझे पता है। धप खट। गद्देदार जूतों के सोल के रूप में इंतजाम पहले से ही था, इसलिए सिर्फ पत्तों के खड़कने जितनी आवाज़ हुई थी और इतनी धीमी आवाज़ को कोई इंसान हरगिज नहीं सुन सकता था। लेकिन इसका क्या किया जाए कि जहाँ वे भी मौजूद थे जिन्हें इंसानों से सत्रह गुना ज़्यादा सुनाई देता है, और वहाँ गुजी आवाज़ों ने उनके कान खड़े कर दिए तो और तुरंत ही भौ भौ उफ उफ ओह। कुत्तों के पीछे हथियारबंद गार्ड्स भी हैं। कोई बात नहीं, मेरे पास सबका इंतजाम है इन मिनी डॉट्स के रूप में। क्या सक सक वाओ सक, जिनमें भरी बेहोशी की दवा सभी को चुटकियों में बेहोशी की दुनिया में पहुंचा देगी। अब चलो हम म्यूजियम के अंदर चलकर सारा कीमती माल समेटते हैं। पहुंच गए। समेटो। एक एक करके सारी मूर्तियों के गहने समेट ले मोटरिया। मैंने तो पहले ही यह ये काम शुरू कर दिया है। अचानक एक मूर्ति तक पहुंचकर मोटरिया के हाथ रुक गए। अरे इस मूर्ति पर तो कोई गहना नहीं है औ, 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 और ये मूर्ति कुछ जानी पहचानी क्यों लग रही है? अरे ये तो मुझे आंख मार रही है। ये, ये, ये कैसे हो सकता है? इसलिए हो सकता है क्योंकि मैं मूर्ति नहीं हूं, मैं तो हूं धाड़ tiranga. आ tiranga ये यहां कैसे आ पहुंचा? उन कुत्तों की वजह से जो भौंके तो थोड़ी ही देर ताड़, लेकिन इतनी देर में मुझे समझा गए कि यहाँ कोई गड़बड़ है। वे वे कुत्ते इसलिए थोड़ी देर भौंके थे क्योंकि मैंने उन्हें बेहोशी की नींद सुला दिया था। इन डॉट से, उफ, ये डॉट अब tiranga को भी गहरी नींद में सुला देंगे। नहीं सुला पाए, ये कैसे हुआ? ताड़, क्योंकि इन डॉट्स के दबने से पहले ही मैंने इन्हें अपने शरीर से बाहर निकाल दिया है, लेकिन इसके बावजूद भी इन डॉट्स की सुइयां मेरे मस्त, मेरे शरीर में धंस चुकी है और उनमें जो केमिकल लगा हुआ था मुझ पर उसका थोड़ा-थोड़ा असर हो रहा है। मुझे उस, उस असर से संभलने के लिए थोड़ा समय चाहिए और ऐसा तभी हो सकता है जब यह शांत हो। ठक।
जाए। ठक धाड़ धाड़। तीनों लुटेरे बेहोश हो चुके थे, लेकिन इसके बाद भी tiranga को संभलने का मौका नहीं मिला। धड़ाक धाड़। पीछे से पीछे से हुए एक तेज वार ने tiranga के जोड़ जोड़ को हिला दिया और उस समय तो tiranga का सारा अस्तित्व ही हिल गया जब उसे वार करने वाला नजर आया। ओह, ये क्या मुसीबत है और कहाँ से आई है? और इसका ये शरीर किसी ऐसे प्राचीन मूर्ति जैसा कैसा है जो अभी-अभी किसी गड्ढे से निकलकर आई है? कुछ भी हो, एक बात तो पक्की है, यह मुसीबत इन लुटोरी की प्रोटेक्टर है। धाड़। मुझे इसे भी चीत करना होगा। अरे, इस पर तो मेरी ढाल का कोई असर नहीं हुआ और ना ही इसने मेरी ढाल को वापस आने दिया। इसे रोकने के लिए इसे अपनी रोप में बांधना होगा। ओह, रोप को उसने कच्चे धागों की तरह तोड़ डाला। उस मुसीबत का एक और खतरनाक रूप tiranga के सामने आ गया। उसने अप, उसने अपनी तलवार निकाल ली मुझे काट डालने के लिए, और अगर मैंने अपना बचाव नहीं किया तो ये मुझे काट भी डालेगा। लेकिन मैं बचाव करूँ तो कैसे? मेरी ढाल तो पहले ही मेरे हाथों से छूट चुकी है। साए, एक मिनट, ढाल नहीं है तो क्या हुआ? इस प्राचीन वस्तुओं के म्यूजियम में बचाव करने वाले साधनों की कौन सी कमी है? किसी प्राचीन योद्धा की ये तलवार मुझे बचाएगी भी? टनाक। और उसे मुंह तोड़ जवाब देगी भी। अरे, ये तलवार तो इसके शरीर पर खरोच भी नहीं डाल पाई। ये तो इसके शरीर से ऐसे टकराई है जैसे चट्टान से टकराई हो। खट। मुझे इसे जल्द ही ठिकाने लगाना होगा। बेहोश कर देने वाले केमिकल का असर मेरे दिमाग तक पहुंच रहा है और ऐसा करने के लिए मुझे नर्व गैस के कैप्सूल का इस्तेमाल करना होगा, क्योंकि इसका शरीर कितना भी मजबूत सही, गैस इसके अंदर के नर्व सिस्टम पर असर जरूर डालेगी। फटाक। इस बार tiranga पूरी तरह कॉन्फिडेंट था, लेकिन तुरंत ही इस, उसका सारा कॉन्फिडेंस चूर-चूर हो गया। कमाल है, पहली बार देख रहा हूँ किसी इंसान पर नर्व गैस का असर नहीं हो रहा है। ऐसा सिर्फ दो ही कारणों से हो सकता है, या तो इसने मेरी तरह गैस से बचने के लिए अपने नाक पर फिल्टर लगा रखे हैं, या फिर ये इंसान ही नहीं है। ओह नहीं, अब तो उसकी तलवार से किरणें बरसने लगी है और ये किरणें बेहद खतरनाक है, मुझे इनसे बचना होगा। आ! केमिकल के प्रभाव की वजह से tiranga के बचने की गति बहुत धीमी थी, जबकि उस मुसीबत की मारक क्षमता बहुत तेज थी। अब वो खेल खत्म होने जा रहा था। घर और दांव पर लगी थी tiranga की वो जिंदगी जो खेल के साथ ही खत्म होने जा रही थी। और tiranga की जिंदगी खत्म हो भी जाती अगर उस खेल में वो दूसरा खिलाड़ी नहीं कूद जाता। बड़ाक।
जिसने बेहाल tiranga के शरीर को ठीक मौत के सामने से हटाया और उसे अपने कंधे पर लेकर वहाँ से भाग खड़ा हुआ। उस मुसीबत को उसकी जरा भी चिंता नहीं थी। वो तो अपना काम करने में लगी हुई थी। कड़ाक खटाक। इधर tiranga पूरी तरह बेहोश हो चुका है। दिल तो कर रहा है कि tiranga को इसी हाल में मौत की नींद सुला दूँ और खुद को जेल भेजने का बदला चुका लूँ, लेकिन इस समय मैं ऐसा करके अपने ही नुकसान करूँगा, क्योंकि जो भारी भरकम समस्या मेरे सामने है उसे tiranga के सिवा कोई हल नहीं कर सकता। मौज ले tiranga, इस समय तेरी जान बख्श कर काल मूर्ति ने तुझ पर एक ऐसा एहसान कर दिया है जिसका कर्ज तू कभी नहीं उतार सकता। होश में आया tiranga उसी के बारे में सोच रहा था। मैं म्यूजियम से दूर पड़ा हूँ और मुझे यहाँ निश्चय ही वो लबादा वो लबादाधारी लेकर आया होगा जिसने मुझे बचाया था। कौन था वो? एक मिनट, मैं उसके बारे में बाद में सोचूँगा। फिलहाल मुझे सिर्फ उस, उस मुसीबत के बारे में सोचना चाहिए जो नेशनल, जो नेशनल म्यूजियम में मौजूद है और शायद अभी भी वही मौजूद हो। म्यूजियम में अब उस मुसीबत का नामो निशान भी नहीं था। वो मुसीबत अपना काम करके यहाँ से जा चुकी है और उसका काम था म्यूजियम लूटने आए मुझे म्यूजियम लूटने आए चोरों को मुझे, मुझसे और पुलिस से बचाना। tiranga का सोचना गलत था और ये tiranga को अगले ही क्षण पता चल गया, ये तो वही लुटेरे हैं जिन्हें मैंने बेहोश किया था। इनका पुलिस के गिरफ्त में आने का एक ही मतलब है, वो मुसीबत इन लुटेरों की प्रोटेक्टर नहीं थी, उसका म्यूजियम में आने का कोई और मकसद था। मैं उसके मकसद के बीच में आ गया था, इसलिए वो मुझे रास्ते से हटाना चाहती थी। जरूर कुछ ऐसा होने वाला है जो एक बड़ी गड़बड़ी का रूप ले सकता है। मैं शायद समय रहते उसे रोक सकता हूँ। मुझे उस मुसीबत के मकसद को जानना होगा और इसके लिए मुझे तुरंत ही पहुँचना होगा म्यूजियम के, म्यूजियम, म्यूजियम के केयर टेकर के पास। ऐसी मुसीब-, ऐसी मुसीबत के कहीं पहुँचने के दो ही कारण हो सकते हैं, या तो वो तबाही मचाने आई हो या फिर कोई मतलब की चीज़ हासिल करने। तबाही उसने मचाई नहीं, यानी वो यहाँ म्यूजियम में अपने मतलब की कोई चीज़ लेने आई थी और ऐसा है तो वो चीज़ म्यूजियम से ज़रूर गायब होगी। अगर आप मुझे उस चीज़ के बारे में बता दें तो मैं उस मुसीबत तक पहुंचकर उसको रोक सकता हूँ। म्यूजियम में कोई बड़ी चीज़ गायब नहीं हुई है और अगर कोई छोटी चीज़ गायब हुई है तो इसके बारे में इतनी जल्दी बताना मुश्किल होगा।
क्योंकि म्यूजियम में ऐसी छोटी चीज़ों की भरमार है। मैं एक एक चीज़ को चेक करूँगा, जैसे ही मुझे उसका पता चलेगा मैं तुम्हें सूचित कर दूँगा। ठीक है, आप चेक कीजिए, जल्दी मैं आपसे दोबारा मिलूँगा। अरे ये क्या, ये तो टीवी पर उसी की फोटो दिखाई दे रही है जिससे मेरी मुठभेड़ हुई थी। फोटो के साथ समाचार भी टीवी पर आ रहे थे। स्क्रीन पर आप इस समय जो मूर्ति देख रहे हो वो सोलहवीं सदी के क्रूर तानाशाह सम्राट कजार की मूर्ति है। कुछ घंटों पहले ये मूर्ति बड़े ही अजीबोगरीबो ढंग से जिंदा होकर खुदाई स्थल से गायब हो गई। इस मूर्ति को खोजने वाले ग्रुप के चीफ प्रोफेसर डैंग का कहना है कि रात को एकाएक कजार की मूर्ति चलने लगी और उस पर हमला बोलकर गायब हो गई। प्रोफेसर डैंग इस समय घायल हाल, घायल हालत में एम्स में भर्ती हैं। आइए आगे की जानकारी के लिए हम आपको एम्स ले चलते हैं। ओह, तो वो मुसीबत सोलहवीं सदी के राजा कजार की मूर्ति थी और शायद ऐसा था भी क्योंकि उसका डेल डॉल, उसके शरीर की बनावट सब मूर्ति जैसी थी। लेकिन सोलहवीं सदी की लेकिन लेकिन सोलहवीं सदी की कोई मूर्ति जिंदा कैसे हो सकती है? इन सवालों का जवाब पाने के लिए मुझे पहुंचना होगा एम्स। पहले तो मैं भी यही समझ रहा था कजार की मूर्ति का चलना मेरी आंखों का कोई भ्रम है, लेकिन जब उस मूर्ति ने मुझ पर हमला किया तो सारी सच्चाई मेरे सामने आई। लेकिन तब तक देर हो चुकी थी। कजार की मूर्ति मुझे घायल करके वहां से निकल चुकी थी। धाड़! और वहां से जिंदा होकर वो मूर्ति सीधा नेशनल हाईवे पर पहुंची। क्या आप बता सकते हैं प्रोफेसर कि नेशनल म्यूजियम में ऐसा क्या हुआ था जिसके लिए कजार की उस मूर्ति को जिंदा होना पड़ा? tiranga के इस सवाल पर लड़खड़ा गई प्रोफेसर की जबान। वो, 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 मुझे इस बारे में क्या मालूम? प्रोफेसर डैंग, कुछ मीडिया वाले आपके इंटरव्यू को टीवी पर लाइव दिखाना चाहते हैं, क्या आप उनसे मिलना चाहोगे? नहीं, बिल्कुल नहीं। उनसे कह दो कि अभी मेरी हालत ठीक नहीं है, मैं इस हालत में किसी से नहीं मिल सकता। ओके प्रोफेसर, मुझे लगता है आपकी हालत वाकई ठीक नहीं है प्रोफेसर, मुझे चलना चाहिए। एक तो प्रोफेसर डैंग मेरे सवालों का जवाब ढंग से नहीं दे पा रहा है और दूसरा प्रोफेसर की हालत इतनी ख़राब नहीं है जितनी वो दिखा रहा है। कुछ चक्कर जरूर है और निसंदेह ही उसका संबंध कजार की मूर्ति के गायब होने से होगा। खैर, मुझे उस चक्कर को जानने की कोशिश शुरू तो मैंने तो उस चक्कर को जानने की कोशिश शुरू कर दी है, लेकिन उस तक जितना जल्दी पहुंचा जाए उतना ही अच्छा है। tiranga एक बार फिर नेशनल म्यूजियम की छत पर लहरा रहा था और इस बार केयर टेकर से उसे अपने सवालों का जवाब मिल गया था। म्यूजियम में एक प्राचीन पांडुलिपि गायब है। वो पांडुलिपि कजार की मूर्ति के साथ खुदाई में निकली थी। उस पांडुलिपि में क्या था, क्या आप कुछ बता सकते हैं? ज़्यादा तो कुछ नहीं पता। उस पांडुलिपि में कजार के किसी कजार के किसी खजाने के बारे में लिखा था, ऐसा मैंने सुना था।
इसका मतलब कजार की मूर्ति ज़िंदा होकर यहाँ से वो पांडुलिपि इसलिए चुरा कर ले गई क्योंकि वो अपने खजाने को ढूंढना चाहती है। लेकिन वो खजाना एक मूर्ति के भला क्या काम आ सकता है? एक मिनट, खजाना किसी मूर्ति के काम नहीं आ सकता, लेकिन किसी इंसान के तो काम आ सकता है। और शायद मैं जानता हूं कि वो इंसान कौन है और वो मेरे शिकंजे में तब फंसेगा। इस कहानी को यहीं ख़त्म करते हैं। इसके आगे कहानी पढ़ेंगे इसके पार्ट टू में। तो मिलते हैं इसके दूसरे पार्ट में, तब तक के लिए बाय। अगर वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को जरूर प्रेस कर देना और जहाँ इस वीडियो की ज़रूरत हो वहाँ इसको शेयर ज़रूर कर देना। Thanks for watching my videos.